नमस्कार मैं गुपतेश्टोर पंडे डीजीपी बिहार बिहार में लॉकडाउन के चौते चरण में बहुत लोगों को कंफ्यूजन है क्या है क्या नहीं है मैं बता देता हूँ कहां छूट है कहां कड़ाई कहां कहां है करफुवाई यह सब को जानना चाहिए कि लॉकडाउ के चौते चरण में भी आम आदमी को उसी संयम और उन्सासन में रहना है जैसे आप पहले से रहते आये हैं पहले के सारे आपके नियम मालूम है वो सब नियम वैसे ही रहेंगे कि चार्चका में नहीं चलना है मोटर साइंकल पर दो आदमी को नहीं चलना है बिना पास के नह तरह से किताबों की दुकान चस्मा क tua इंसमा थे कान दवा की दूकान बहुता पहले भी खुली हुए उसी तरह की दुकान कि किसreated जाके में कितने देर तक क्या खुलने की ज़रूत है और जिला प्रसासन अपने हिसाब से इन दुकानों पुलेगा लेकिन आप लोगों को अपने निकट के दुकान में जाना है पटना सीटी का आदमी आसे आना में मार्केटिंग करने नहीं जाएगा आदमी कंकड़वा की द चिने वाले हैं दुकांदार हैं सेल्समेन हैं मुँपा मस्क लगा कर रखेंगे सेंटाजय का प्रयोग करेंगे सोसल डिस्टिंट्री की नहीं का पालंग करेंगे 11-4 बजे तक लेकिन बड़े-बड़े जो सॉपिंग कॉंप्लेक्स हैं मौल से वह नहीं खुल रहे हैं सिन नहीं खुलने हैं किसी तरह का धार्मिक राजनेतिक सामाजिक सांस्कृति या किसी तरह का कोई काजिक्रम सामुई कर नहीं होगा मंदिरों में पब्लिक के लिए नहीं खुलेगे मस्जिदें पब्लिक के लिए नहीं खुलेगी तवारी की नमाज भी अपने घर में अदा क किसा चलेगा कि नहीं इसके बारे में बस चलेगे इतने बहुत लोगों कन्फूजन है अदर साधेस निकाल रहा है आप सबको पता चल जाएगा फिरहाल बरुस्ता यह है कि टेंग से जो जातरी आ रहे हैं आवागमन के लिए उल्ला को उबर को किसी टेक्सी को स्टेशन से घ और और अफिस सारे खुल गया है सरकारी भी प्राइबेट भी लेक्षी सरकारी दफ्तर में डिप्रेश से उपर के सारे अधिकारी आएंगे उसके नीचे के केवल तैंतीस परसेंट रोटेशन पर प्राइबेट जो कंपनी जहें प्राइबेट संस्थान हैं उनके दफ्तर प्राइबेट से लोग आएंगे वह भी रोटेशन पर इस बात को ध्यानतनास अभी प्रखंड मुख्याले को रेट जोन मनाया गया है तो रेट जोन में कोई दुगार नहीं कुलेगी जी से वैसे अभी भी नहीं होगी तो सम मिला जुला करके ये बात समझ लें कि अभी राजे के अंदर खुली छूपनेहीं कि आप कहीं से कहीं जाए और एक जिले से दूर्से जिले के अंदर जाने की तो इजाजत ही यह बिना पास के बिना सरकार के परमिशन सरकार ने जिला दिकाज के परमिशन के आप नहीं जा सकते निजी बहां का उप्योंगी नहीं कर सकते अपने मन से तो पूरी तरह से लॉट डाउन उसी तरह से अंटा बस कितनी सिवाद कि 11-4 भी तक कुछ दुकाने खुलेंगे जिस करते हैं करते हैं लेकिन साम को साथ will से सुबह साथ बज़े तक बिल्कुल कर फुर रहेगा नहीं निकtoi सकते केवल सरकारी जो इस लॉगडाउन में काम करते हैं वो या आपात काली इमर्जनसी एसेंसेल सर्विसेस सम्मनित लोग वही जा सकते हैं बाकि आम आदमी के लिए साथ बेसाम से सुबर साथ बेस तक कर्फू है तो लॉगडाउन के चौटे चरणा का सार यही है आप सुभूं झाल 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 झाल